Bahut sare log moviece ko kuchh timepass की तरह देखते हैं, कुछ लोग entertainment के तौर पे देखते हैं और कुछ लोग बहुत पैशन से देखते हैं मूवी की, मतलब कोई भी मूवी आते तो वो देखते हैं। तो यहाँ पे हम इस मूवी से क्या सीख रहे हैं अपने लाइफ में या अपने business में? तो आज मैं कुछ ऐसे learnings जो मैंने K.G.F movie से सीखा है वो आपसे शेयर करने जा रही हूँ। I hope ये सारे learnings जो है आपको यूज़फुल रहें, क्योंकि हमको ना हर एक जगह से, हर एक सिचुएशन से सीखना चाहिए, क्योंकि आपको हर एक चीज़ से कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। आप कहीं पे भी जाते हो, कहीं से भी मिलते हो, कोई भी आपके लाइफ में आते हैं, कोई भी बुरा चीज़ होता है आपके साथ, हर जगह से आप कुछ ना कुछ सीख रहे हो। तो इस मूवी से मैंने क्या सीखा है, कुछ learnings मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। तो इस podcast को आप एंड तक देखें, जो भी मैं मैं लर्निंग शेयर कर रही हूँ आप उसको इम्प्लीमेंट करें। आपके भी कोई और लर्निंग से इस मूवी से जिन्होंने मूवी देखा है तो वो लोग आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो कि आपकी क्या learnings रही है। मेरे learnings ये रही है business के तौर पे और पर्सनल लाइफ के तौर पे हमको यहाँ से क्या-क्या सीखने को मिला है। कोई भी जब business स्टार्ट करता है या कोई भी मूवी स्टार्ट करता है कि मूवी के अंदर भी एक वो एक product ही है और हर एक मूवी उनका एक product की तरह वो ट्रीट करते हैं। क्योंकि यहाँ पे जब कोई भी मूवी स्टार्ट करते हैं तो वहाँ सबसे पहले वो अपना कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग रखते हैं ऑडियंस के हिसाब से। वो ऑडियंस के माइंडसेट के अकॉर्डिंग कॉन्सेप्ट को रखते हैं कि आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे moviece होते हैं, बहुत अच्छा होते हैं मूवी, बट ऑडियंस को पसंद नहीं आता, तो वो लोग वो मूवी को फ्लॉप कर देते हैं, क्योंकि आपका मूवी हिट होना या फ्लॉप होना ये ऑडियंस के बेस पे होता है। वैसे ही हमारे business के अंदर हमारा जो product हम design करते हैं, हम भी अपने कस्टमर के अकॉर्डिंग हमको design करना पड़ेगा कि कस्टमर को क्या अच्छा लग रहा है, कस्टमर इसको यूज़ कर पा रहा है या नहीं पर, नहीं कर पा रहा है, ये कस्टमर को हमारे product से क्या तकलीफ़ आ रही है, ये हम अगर हम मार्केट में लॉन्च करेंगे तो कस्टमर को ये किस तरीके से यूज़फुल होगा, उसका कौन सा ऐसा प्रॉब्लम है जो सॉल्व कर रहा है। तो यहाँ पे जैसे एक मूवी का प्रोजेक्ट बनता है, जैसे वो लोग ए, कितने साल लगा देते, कुछ कुछ moviece होते हैं ना कितने साल, जैसे बाहुबली है, K.G.F movie है, कितने साल लगे एक मूवी को बनाने के पीछे। तो एक product बनाने के लिए भी हम लोग ना ऐसा नहीं कि आ, किसी ने स्टार्ट कर दिया तो हमने भी तुरंत स्टार्ट कर दिया, कॉपी पेस्ट कर दिया। एक product design करने के लिए आपको मार्केट रिसर्च करनी पड़ती है, बहुत टाइम लगता है, इसके पीछे बहुत मेहनत भी होती है। तो आज मैं कुछ लर्निंग शेयर करने जा रही हूँ। तो ये जो मेरा सबसे बड़ा लर्निंग है, इसमें सबसे पहला मेरा लर्निंग है ये है कि डे टू ड्रीम बिग। हम सबको बड़ा सोचना ज़रूरी है कि जब हम बड़ा सोचते हैं ना तो वो रास्ते से चलने के लिए हमको वो खुद ब खुद लेके जाता है उस ड्रीम को अचीव करने के लिए। जैसे इस मूवी से मैंने क्या सीखा कि जो एक बच्चा था वो ट्रेजेडिक लाइफ जी रहा था, उसकी माँ मर गई थी, उसके बाद वो भटक रहा था इधर उधर, तो उसको एक बेगर मिल जाते थे। वो जो बेगर ने उसको बोलता है कि यार अगर आपको पावर मिल जाती है ना लाइफ में सब कुछ मिल जाता है। उसने वो एक बात को पकड़ के उसने पूरी, उसने लाइफ में पूरा जो डॉन का वो पावर को अचीव करने के लिए इतने रिस्क लेता है। हर एक रिस्क को वो लेता है, एक्सेप्ट करता है, फेस करता है, सब कुछ करता है। तब जाके वो पहले गली गली से, फिर उसके बाद मोहल्ले में, उसके बाद वो उस एरिया में, उसके बाद वो धीरे धीरे एक एक सिटी सिटी करके वो K.G.F तक पहुँच जाता है। तो वैसे ही हम लोग business के अंदर भी कोई भी business हम स्टार्ट करते हैं तो डे वन से ही सक्सेसफुल होने का ख्वाब रखना छोड़ दीजिए। Step by step, step by step, step by step होगा। धीरे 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 पहले आप अपने एरिया के अंदर ब्रांड क्रिएट करोगे, उसके बाद धीरे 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 आप स्टेट वाइज जाओगे, फिर उसके बाद डोमेस्टिक, फिर उसके बाद इंटरनेशनल, ऐसे जाओगे। तो सपने हमको बड़े रखना है, उस सपने को अचीव करने के लिए चाहे कितने भी रिस्क आए, कितने भी चैलेंजेस आए, उसको फेस करना है, हार नहीं मानना है। कोई भी फेल्यूर आते हैं उसको एक्सेप्ट करना है, जो फेल्यूर से हमको सीखना है और उसको और अच्छे तरीके से करना है। जो मेरा सेकंड पॉइंट है, always remember your why reason. आपको हमेशा याद रखना है कि आपका गोल आप क्यों बना रहे, पर्पस बनाना चाहिए पीछे कि मुझे ये क्यों अचीव करना चाहिए। अब इस मूवी में रॉकी का जो गोल है, उसके मम्मा का सपना पूरा करना था। उसके मम्मा को उन्होंने वादा दिया था कि वो राज्य को पूरा वो एक किंग बन के रहेगा। तो उसको अचीव करने के लिए वो कब भी भटकता है कि ऐसे नहीं कि रॉकी को भी एक ही बार में सारा कुछ नहीं मिला है, कितनी बार हार चुका है वो, कितने बार उसको दबाया गया है, उसको नीचे किया गया हुआ है, कितने अटैक्स हुए उसके पीछे, फिर भी वो हार नहीं माना। जब भी उसके ऊपर अटैक होता है तो वो अपने मम्मा के बात याद करता रहता है कि उसका वाई रीज़न याद करके रहता है। तो वैसे ही जब आप business स्टार्ट करते हो तो आपका पर्पस क्लियर होना चाहिए कि आप किस चीज़ से business स्टार्ट कर रहे हो। इस business में रिजेक्शंस होते हैं, जब कोई अच्छा चीज़ मार्केट में जाता है ना, उसको बहुत सारे लोग रिजेक्ट करते हैं। तो इस रिजेक्शन को हमको एक्सेप्ट करना है, इस रिजेक्शन से हमको सीखना है, गलतियाँ क्या करी हमको, तो उसको सर्विसेज डेवलपमेंट करके कस्टमर के फीडबैक लेके इसको हमको डेवलप करना है। फिर थर्ड पॉइंट है हमको पावर ऑफ इन्फ्लुएंस। यहाँ पे हमारे जितने भी लोग आसपास होते हैं उनको इन्फ्लुएंस करना, दुनिया को इन्फ्लुएंस करना ये ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे राखी ने इन्फ्लुएंस कर, उन्होंने मतलब हमारे एक्शन से उसको इन्फ्लुएंस किया जाता है। लाइक like, उन्होंने ऐसा कोई वर्ड्स नहीं बोले कि इन्फ्लुएंस नहीं किया, वो उसके एक्शन ही वो जहाँ पे जो लोग होते हैं उनके अंदर वो एक एहसास जगाया है कि भाई ये बंदा हमारा कुछ कर सकता है, हमको यहाँ से वो बाहर निकल सकता है। Action speaks louder than words. तो यहाँ पे हमको लोगों को इन्फ्लुएंस करना, अपने प्रोडक्ट के बारे में बताना आना चाहिए कि हमारे प्रोडक्ट, मतलब आपके प्रोडक्ट की वैल्यू क्रिएट आपको करनी चाहिए मार्केट के अंदर कि आपके प्रोडक्ट से उनके लाइफ में क्या चेंजेस होने वाले हैं। हाँ, ये प्रोडक्ट है जो मेरे प्रॉब्लम सॉल्व करेगा। इस तरीके से आपको लोगों को इन्फ्लुएंस करना आना चाहिए।
लाइफ में जितने भी लोग होते हैं ना कि पावर ऑफ इन्फ्लुएंस, लोगों को जब इन्फ्लुएंस कर का लीडरशिप आप बिल्ड करते हो ना कि लोगों को साथ लेके चलने का, तो ये बहुत अच्छा तरीका है। नेक्स्ट यहाँ पे अपना एक क्रिएट your own identity. पूरी मूवी में रॉकी को हर जगह उसका ब्रांड लेवल बढ़ाते गया, हर जगह उसका ब्रांड को इतना एलिवेट किया है। ये ब्रांड उसको डे वन से नहीं मिली है, उस ब्रांड के लिए उन्होंने इतने रिस्क लिया है, एक अलग सा जगह उन्होंने बना लिया। उसका एटीट्यूड, उसका उसके जो चैलेंजेस एक्सेप्ट करना, उसका जुनून, ये सारी चीज़ें उसको एक ना एक ओन आइडेंटिटी क्रिएट कर चुके हैं। तो हमको भी अपने ब्रांड को एक ओन आइडेंटिटी क्रिएट करना है कि मार्केट में कुछ चीज़ लाने के लिए ना आपको बहुत रिसर्च करनी पड़ती है कि आपको किस तरीके से ब्रांड मार्केट में चल रहे हैं, क्या चीज़ चल रही है, ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ी। नेक्स्ट लास्ट है टीम वर्क। चाहे बंदा कितना भी स्ट्रांग हो, चाहे बंदा कितना भी टैलेंटेड हो, उसका गोल अचीव करने के लिए ना वो अकेले काफ़ी नहीं होता। इसके लिए आपको टाइम कंज्यूम होता है और बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो इसके लिए आपको एक टीम के साथ चलना पड़ेगा। यहाँ पे भी राखी ने ये उसको पता है कि अगर मैं इनको टीम बना लेता हूँ या अगर मेरे पीछे रहेंगे तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं। तो वहाँ पे उन लोगों को उन्होंने उन लोगों को हिम्मत क्रिएट किया, उन लोगों के अपना एक सेना बना लिया। इससे वो सारा K.G.F को कम्प्लीटली वो किंग बन चुका था। तो वैसे ही आप अपने business के अंदर अपने एम्प्लॉयज़ को टीम, अपने एम्प्लॉयज़ को, अपने को वर्कर्स को, अपने पार्टनर्स को एक टीम बना के काम करोगे तो आपको business के अंदर भी बहुत अच्छी ग्रोथ मिलेगी और जल्दी जल्दी ग्रोथ मिलेगी। तो ये पांच लर्निंग्स है जो मैंने K.G.F के थ्रू सीखे हैं। आपके कोई लर्निंग्स है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो। और I hope इस लर्निंग जो भी है आप अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट करें। ये मूवी नहीं, कोई भी मूवी देखते हो उसमें से कुछ ना कुछ सीखने की कोशिश करिए। Thank you so much. अगर आपको ये पॉडकास्टिंग अच्छी लगती है तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।